दिग्रस शहर में बिजली आपूर्ति में उत्तरपत्र हुआ बिगाड़ पिछले चार दिनों से हाथ नहीं आया है। इसे महावितरण की सुस्ती कहें या दिग्रस के बिजली ग्राहकों की फूटी किस्मत, कुछ समझ नहीं आ रहा है। मिशन गर्मी में लोगों के खूब पसीने छूट रहे हैं। पेश है दिग्रस संवाददाता जुबेर खान की यह खास रिपोर्ट।
महावितरण की सुस्ती इन दिनों भीषण गर्मी में लोगों के लिए मानो किसी अग्नि परीक्षा से कम नहीं है। बीते कुछ दिनों से शहर में बिजली आपूर्ति निरंतर रूप से ठप हो रही है, जिसका खामियाजा आम बिजली ग्राहकों को उठाना पड़ रहा है। एक तरफ जहां गर्मी का पारा दिनों दिन बढ़ रहा है, वहीं भीषण गर्मी से लोग दूसरी तरफ बेहद परेशान है, लेकिन फिर भी कोई जिम्मेदार कर्मचारी या अधिकारी महावितरण के कार्यालय में नहीं होने से उन्हें पिछले पैर लौटना पड़ रहा है। लोगों की शिकायत यह भी है कि बीते दिनों रमजान ईद, डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जयंती और रामनवमी के दौरान उन्हें बार बार बिजली खंडित होने से त्रस्त होना पड़ा था। ऐसे में बिल वसूली में महावितरण यूं तो बड़ी तत्परता दिखाता है, लेकिन बिजली आपूर्ति सेवा देते समय उसकी यही तत्परता विभिन्न कारणों और बहानों के पीछे छुप जाती है। बिजली ग्राहकों के प्रति जवाबदेही और कार्य तत्परता की जिम्मेदारी को हल्के में लेने वाले महावितरण के अधिकारियों और कर्मचारियों का लुका छिपी का खेल आखिर कब खत्म होगा, इसका जवाब किसी के पास में नहीं। ऐसे में जरूरी है कि वक्त रहते महावितरण बिजली समस्या का समाधान करने में मुस्तैदी दिखाए, वरना महावितरण का काम इसी तरह लापरवाही और कछुआ गति से चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब महावितरण पर लोगों का गुस्सा फूट पड़ेगा। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।